ये है Samsung Galaxy S23, ये smartphone नहीं है, ये है the perfect smartphone, अब ये क्यों एक perfect smartphone है, जानने के लिए, देखते रहिए ये है S23 का box pack, काफी compact है, box के अंदर ये है handset, ये cream color variant है, इसके अलावा कुछ booklets, type C to type C cable, और ये sim tray ejector pin, box में दिया हुआ है, वैसे box में charger नहीं है तो जो Samsung Galaxy S23 है, इसका जो specifications है, I'm sure आप मेंसे काफी लोग जानते होंगे, impressive level का है, premium level का है, और मेरे लिए ये एक perfect smartphone इस लिए है, क्योंकि इसका जो form factor है, amazing है, दो चीज, एक तो है इसका dimension और दूसरा है इसका hand feel, अब ये जो handset है, मैंने जितने भी logo के हातों में दिया, पहली से इसे operate कर सकता हूँ, pockets में भी काफी बढ़िया तरीके से ये fit हो जाता है, जादा space नहीं लेता है, और मुझे नहीं लगता कि 2023 में कोई भी ऐसा smartphone launch होगा, जो कि इस type के perfect smartphone को टकर दे पाएगा, इस पर armor aluminum frame उसके गया है, scratch resistant है, और काफी tough भी है, और अगर आप यहां पर ध स्लिम है, 7.6 mm थिकनेस है, और इसका जो वजन है, यह है 168 grams, तो perfect size, perfect feel, perfect thickness और perfect weight, यह most sustainable galaxy device है, मतलब की environmental friendly, और इसमें sustainable material यूज किया गया है, natural dye यूज किया गया है, कलास के लिए, जो case और जो covers है, वहां पर भी sustainable material यूज किया गया है, in fact जो packaging है, यह भी recycled material से बना हुआ है, galaxy S22 का comparison, अगर हम galaxy S23 के साथ में करें, तो ज़्यादा difference नहीं है, major change जो है, वो processor में है, और जो battery है, S22 पर 3700 image की थी, और यह जो S23 है, इस पर 3900 image की है, अब हो सकता है कि आप मेंसे काफी लोगों को लगे कि जो battery है, Samsung को और ज़्यादा देना चाहिए था लेकिन दोस्तों, यह जो smartphone है, इसे मैं कुछ दिनों से use कर रहा हूँ, और traveling के दोरान भी मैंने इसे use किया है, और मुझे जो battery life मिला, उससे मैं काफी impressed हूँ, 3900 image की battery होने के बावजूद भी, यह आपको आसानी से one day का battery life दे सकता है, मेरा जो usage pattern है, उसके हिसाब से मुझे तकरिबन 30 hours का battery life मिल रहा है, तो जब मैं traveling करता हूँ, और घर पुस्ते पुस्ते, तकरिबन 10% तक battery फिर भी available रहता है, और मैं आपको एक और चीज बता दूँ कि रात के समय अगर आपने मानी जे 10% battery है और इसे रख दिया है, इस पर alarm set किया हूँ है सुबे के लिए, तो जो battery drop है रात को, वो है तकरिबन 1 या 2%, तो Samsung और Qualcomm ने जो hardware है इसे बहुत ही पढ़िया तरीक इसे optimize किया हुआ है, और इसमें जो 3900 इमेज की battery है, अगर इसमें जादा battery होती तो जो weight है वो change हो जाता, और प्लस, जो experience फिलाल आपको इस पर मिल रहा है, perfect experience, वो शायद नहीं मिलता, अब मुझे नहीं बता कि जो S23 Plus है, उस पर किस परकार का experience आपको मिलेगा, handful की बात कर रहा हूं, लेकिन ये एक perfect smartphone है, camera quality भी इसकी perfect है, amazing level की है, इसमें 50 megapixel camera दिया हुआ है, 12 pixel technology उसकर रहा है, OIS के साथ में आता है, 8K videos शूट कर सकता है, selfie camera 12 megapixel का है, और ये देखे, ये कुछ samples है, जो कि मैंने इसी smartphone के साथ में शूट किया हुआ है, ये है low light shots, pretty impressive, और ये मैंने एक fast action shot लिया हुआ है, ये भी काफी अच्छा लगा मुझे, ये देखे, एक और shot, ये shot मुझे actually काफी पसंद आया, ये मैंने morning walk के समय लिया था, impressive, वैसे जितने भी shots मैंने इस smartphone के साथ में shoot किया हुआ है, इसने मुझे निराश नहीं किया है, ये देखे, ये कुछ और shots, बहुत ही amazing shots है, तो इस headset को जो size है, और जो feel है, मुझे इतना पसंद आया कि मैं इसे as a daily driver की तरह use कर रहा हूँ, और जहां भी मैं जाता हूँ, events के लिए, इसे लेके जाता हूँ और आप देख सकते हैं कि ये सारे shots मैंने इसी smartphone के साथ में shoot किया हुआ है, selfie भी काफी amazing shoot करता है, और ये देखे, ये कुछ portrait shots है, portrait में आपको इस प्रकार के effects के options मिलते हैं, इसे भी आप use कर सकते हैं, ये देखे, ये है मेरा portrait shot, और ये है selfie shot, जो कि मैंने outdoor shoot किया हुआ है, य ये देखे, ये है मेरा shot, और जैसे ही मैं इसे view करता हूँ, तो ये photo को enhance करता है, ये देखे, मेरा face है, इसने light up कर दिया है, तो किसी भी environment में आपको amazing shot shoot करके ये दे सकता है, और ये है sample video, यहाँ पर मैंने super steady mode जो है उसे enable किया हुआ है, और recording के समय आपको wide angle का भी mode मीता है, ये wide angle में मैं shoot कर रहा हूँ, ये है 1x और ये है 3x, तो wide angle में आपको काफी बढ़िया stability देखने को मिलेगा, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, ये मैं 60 fps में record कर रहा हूँ, front camera जो है, selfie camera उसे use करके, तो V-Lockers के लिए ये बहुती बड़ी option है, इसलिए भी एक तो 60 fps और दूसरा ये कि ये 4K वीडियो है, इस handset में special Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 processor यूज किया गया है, जिसे Qualcomm और Samsung ने खास करके इन smart phones के लिए optimize किया हूआ है, और ये देखे, ये है Geekbench 5 score, काफी अच्छा है, और ये देखे, ये है 5G speed जो मुझे मिला हूआ है, 555 Mbps और वैसे भी आजकल काफी लोग 5G यूज कर रहे हैं, तो ये एक perfect smartphone है, येस आप इस पर इस प्रकार के games खेल पाएंगे, काफी smooth experience आपको मिलने वाला है, और ये जो handset है, इसका जो hardware है, इसे gaming यूज के लिए बहुत ही बड़े तरीके से optimize किया हूआ है, ये ज्यादा heat अपनी होने वाला है और आप काफी देर तक इस पर games खेल पाएंगे, ये in display fingerprint sensor के साथ में आता है, इसका जो display है, amazing level का है, धूप में ये बहुत ही बड़े तरीके से visible है, ये 6.1 inches का display है, full HD plus resolution के साथ में आता है, dynamic AMOLED 2X display है, HDR 10 plus सपोर्ट करता है, 1750 nits brightness है और ये 120 Hz refresh rate सपोर्ट करता है, UFS 3.1, 128 GB पर और UFS 4.0, higher variants पर, dual speakers, 32 bit audio, tuned by AKG, speaker की जो quality है, ये भी काफी अच्छी है, Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3, NFC, तो अगर आप ये perfect smartphone खरीदने का सोच रहे हैं, तो अभी perfect समय है, perfect office के साथ में, S23 को आप prebook कर सकते हैं, आपको Galaxy Watch 4, Classic LTE, साथ में Galaxy Buds 2, ये दोनों additional 4,999 रुपीज में मिल सकता है, और Samsung upgrade up to 8,000 bonus, plus 10% cashback भी आपको मिल सकता है, EMI options भी available है, ये जो offers है, ये 23rd February तक valid है, अधिक जानकरी आपको वीडियो के description में मिल जाएगा, देखते रहिए,